जय Shri Krishna. I welcome you all on behalf of Lord Krishna. On behalf of Lord Krishna इसीलिए because उनकी मर्जी के बिना मेरा तो आपका यहाँ पर होना संभव नहीं हो सकता था। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है कि हर दिन हमारी कृष्ण कथा को हज़ारों लोग देख रहे हैं और अपनी ज़िंदगी में और भी ज़्यादा पॉजिटिविटी क्रिएट कर रहे हैं। अगर आपने इसके आगे के एपिसोड्स को ना देखा हो या फिर आप आने वाले एपिसोड्स को रेगुलरली देखना चाहते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे सोशल मीडिया चैनल को लाइक ना किया हो, फॉलो ना किया हो, सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लीजिएगा कि जिससे आप आगे के सभी एपिसोड्स देख सके और आने वाले एपिसोड्स भी एंजॉय कर सके। और जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं उनसे मैं कहना चाहूँगा कि फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, वॉच पार्टी ऑन कर दीजिए कि जिससे ज़्यादातर लोगों तक हम ये पॉजिटिविटी को फैला सके। भगवान श्री कृष्ण की ज़िंदगी को लेकर हर दिन हम कुछ ना कुछ नई बातें कर चुके हैं, बहुत कुछ है जो अपनी लाइफ में सीख चुके हैं, वैल्यू ऐड कर चुके हैं। आज मैं आपको उनकी ज़िंदगी में से एक बहुत ही यूनिक चीज़ बताना चाहता हूँ, सिखाना चाहता हूँ, और वो ये है दोस्तों कि भगवान का जो बचपन था वो बहुत ही यूनिक रहा था, बहुत ही खास रहा था। आपको पता है उनके बचपन में वो बहुत ही ज़्यादा शैतान नटखट तो थे जो हम सभी ने सुना हुआ है, मगर एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्टर उनके बचपन का ये है कि वो बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव थे। अब एक साइड काफ़ी बार हम अपने बच्चों को है ना एक शब्द का इस्तेमाल करते हैं और वो है कांट एंड don't. हम उनसे कहते रहते हैं कि तुम ये नहीं कर सकते, तुम वो नहीं कर सकते, तुम अभी छोटे हो। अब जितना आप उन्हें रोकते रहते हैं, टोकते रहते हैं, आपको पता है उनके अंदर से जो क्रिएटिविटी बाहर आ रही है आप उसे रोक रहे हैं, दबा रहे हैं। फ्रेंड्स, जब हमारे बच्चे बड़े हो जाते हैं, एक वक्त आता है जब हम उसे कहते हैं कि भाई तू अभी बीस साल का हो गया है, पच्चीस साल का हो गया है, भाई तेरे दम पर तो कोई डिसीजन ले, तू तो कुछ कुछ सोच। बट फ्रेंड्स, प्रॉब्लम ये हो जाता है कि जब वो बचपन में सोच रहा था, जब वो कुछ नया करने की कोशिश कर रहा था, तब हम उसे रोकते रहते हैं, टोकते रहते हैं। देखिए, आपके बच्चे जो है ना वो भगवान श्री कृष्ण की तरह हर दिन नई शैतानी कर रहे हो, नए प्रॉब्लम्स लेकर आ रहे हो, तो वो तो और भी अच्छा है। उसका कारण ये है कि अगर वो उस उम्र पर शैतानियां नहीं करेंगे तो क्या मेरी और आपकी उम्र पे करेंगे? अब देखिए, भगवान ने जो शैतानियां की उसमें वो बहुत क्रिएटिव थे। आपको पता है वो कभी भी एक तरीके से माखन नहीं चुराते थे, वो हर दिन नए नए तरीके से माखन चुरा रहे थे। और जब वो हर दिन नया तरीका अपना रहे थे, तो मैं आपसे वही कहना चाहता हूँ कि अगर आपका बच्चा हर दिन कुछ नए प्रॉब्लम ला रहा है तो बहुत ही अच्छा है। वो बॉक्स के बाहर सोच रहा है, वो अपने इंटेलिजेंस को एक्चुअली दिखा रहा है। That's wonderful. Friends, एक साइड हम भगवान श्री कृष्ण के भक्त हैं, उनकी पूजा करते हैं, और दूसरी साइड अपने बच्चे को रोकते टोकते रहते हैं, तो ऐसा ना कीजिए। अब भगवान जो है ना उनके मैं आपको एक और खासियत बताना चाहता हूँ कि उनके बचपन में वो बहुत ही कम उम्र पे गुरुकुल में गए थे, पढ़ाई करने के लिए गए थे। अब चलिए मुझे कमेंट में बताइए कि भगवान श्री कृष्ण के गुरु कौन थे और वो कहाँ पर गए थे। मैंने आपको आगे के दिनों में भी ये बात ऑलरेडी बताई हुई है। ऑलराइट, काफ़ी लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि श्री कृष्ण के गुरु थे गुरु सांदीपनी, और वो गए थे सांदीपनी आश्रम। उन दिनों में इंडिया में एक शहर हुआ करता था अवंतीपुरा, जहाँ पर ये आश्रम हुआ करता था। अब पहली बात दोस्तों, भगवान जो थे वो तो सुप्रीम है, मतलब वो सब कुछ जानते हैं, उनको तो सीखने की पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं, लेकिन उसके बावजूद वो पढ़ाई करने के लिए गए और किसी को अपना गुरु बनाया। आपको पता है कि चौंसठ दिन वो जब अपने गुरु के वहां रहे, it is surprising to know कि नॉर्मली एक विद्या सीखने में दो से ढाई साल का वक्त लगता था, लेकिन कृष्ण ने चौंसठ विद्याओं को सीख लिया था चौंसठ दिनों के अंदर। मतलब कि he was very very sharp and intelligent. Friends, मैं ये कहना चाह रहा हूँ उस एग्जाम्पल के द्वारा कि वो वैसे तो सब कुछ जानते थे मगर तो भी किसी को अपना गुरु बनाया। मैं आपसे भी ये कहना चाहता हूँ कि हमारे जीवन में भी टीचर का होना, कोई गुरु का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन आजकल के टीनेजर्स कभी कभार अपने टीचर्स की वैल्यू नहीं करते हैं। कभी कभार वो लोग सोचते हैं कि भाई टीचर्स तो हमें पका रहे हैं या फिर बोर कर रहे हैं या फिर ये सब सीख कर हम क्या करें। बट फ्रेंड्स, सच कहूँ, एक सच्चा टीचर और गुरु जो है उसकी वैल्यू हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। अब देखिए, आपको पता है भगवान श्री कृष्ण ने गुरु दक्षिणा के रूप में गुरु सांदीपनी को क्या दिया। मतलब कि आप हैरान हो जाओगे जान करके कि गुरु सांदीपनी ने तो कुछ नहीं मांगा, क्योंकि उनको पता चल चुका था कि ये भगवान है, ये ईश्वर है, अगर उन्हें सिखाने का मौका मिला है तो बस यही मेरे लिए काफ़ी है। मगर जो गुरु माता थे, गुरु माता ने रिक्वेस्ट किया कि भाई मेरे बेटे को वापस लेकर आइए। और गुरु सांदीपनी और गुरु माता जो थे, उनके जो बेटे थे वो अब इस दुनिया में नहीं रहे थे। कृष्ण ने अपनी सारी शक्तियों का इस्तेमाल किया और मृत बेटे को जिंदा करके वापस लेकर आए थे भगवान श्री कृष्ण गुरु दक्षिणा के रूप में। मैं आपको ये एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूं क्योंकि दोस्तों इतिहास में इतनी बड़ी गुरु दक्षिणा ना किसी ने दी और ना भविष्य में कोई दे सकता है। फ्रेंड्स, मैं आपसे ये इसीलिए शेयर किया क्योंकि हमारे लाइफ में जो टीचर्स और गुरुओं ने हमें दिया है उसको हम जितना ज़्यादा वैल्यू दे वो कम ही होने वाला है। जैसे भगवान श्री कृष्ण ने दिया। बोल श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
दोस्तों मुझे बताइए, आज से आप में से कितने लोग हैं जो अपने टीचर, अपने गुरु की उतनी ही वैल्यू और रिस्पेक्ट करने वाले हैं? कमेंट में लिखिए आई। यस, कमेंट में लिखिए आई तो मुझे पता चले। वाह, there are so many people writing that out. अब देखिए, यहाँ पर जब वो गुरु सांदीपनि के आश्रम में थे ना, तो एक बहुत ही सुंदर किस्सा हो गया। फ्रेंड्स, उन्हें मिलने के लिए आते हैं गुरु परशुराम। अब परशुराम जी जो थे वो भगवान विष्णु के ही अवतार रह चुके हैं, तो वो जानते थे कि कृष्ण कौन थे। अब उन दिनों में बहुत कम लोग जानते थे कृष्ण कौन है, जिसमें से एक थे गुरु परशुराम। अब परशुराम जी जब जानते थे कृष्ण कौन है, तो वो आकर के जब उन्हें सुदर्शन चक्र देते हैं तो एक बहुत ही सुंदर सा मैसेज देते हैं कृष्ण को, और वो मैसेज था, माखन बहुत खा लिया, मुरली बहुत बजा ली, लीलाएं बहुत कर ली, अब वो कार्य करो जिसके लिए इस पृथ्वी पर आए हो। Let me repeat that. माखन बहुत खा लिया, मुरली बहुत बजा ली, लीलाएं बहुत कर ली, अब वो कार्य करो जिसके लिए पृथ्वी पर आए हो, धरती पर आए हो। फ्रेंड्स, अब आप कहेंगे कि ओके, तो ये भगवान श्री कृष्ण को कहा गया, तो उससे हम क्या कर सकते हैं? फ्रेंड्स, सच कहूँ, इस डायलॉग को हमें थोड़ा ट्रांसलेट करने की ज़रूरत है। अगर भगवान को ये कहा गया है तो इसमें हमारे लिए भी एक मैसेज छुपा हुआ है, जो उनके बचपन में उनको जो मैसेज दिया गया इतने महान गुरु के द्वारा, उसके अंदर हमारे लिए भी एक मैसेज छुपा हुआ है। और वो मैसेज बहुत ही सिंपल है। वो मैसेज ये है दोस्तों, माखन बहुत खा लिया। अब मैं और आप माखन तो नहीं खाते हैं, मगर एक बात तो पक्की है कि हम में से बहुत सारे लोग जी रहे हैं खाना खाने के लिए। मतलब कि सुबह उठने पर लोगों का प्राइमरी गोल ही ये है कि भाई आज खाने में क्या बना है, अभी तो ब्रेकफास्ट खत्म नहीं हुआ, आज लंच में क्या बना है, अभी तो लंच खत्म नहीं हुआ, बोले शाम को क्या पका रहे हो। वो लोग जी रहे हैं सिर्फ टेस्ट के लिए। अब देखिए, खाना ज़रूरी है, हम जानते हैं कि जीने के लिए हमें खाना तो पड़ेगा, मगर कुछ लोग खाने के लिए जी रहे हैं, कुछ लोग टेस्ट के लिए जी रहे हैं। अब मैं उन सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि कितना सारा हमारा समय बर्बाद हो जाता है सिर्फ कि भी you know खाने में आज क्या है, या फिर कभी कभार कि हमारे शहर की कौन सी गली में, कौन से स्ट्रीट के ऊपर, चौराहे के ऊपर कौन सी वो टेस्टी आइटम मिल रही है। फ्रेंड्स, जो लोग सिर्फ फूड के ऊपर, खाने के ऊपर फोकस करके जी रहे हैं, वो लाइफ में बहुत कुछ मिस कर रहे हैं। अब देखिए, मेरे साथ ऐसा बहुत बार हो चुका है जब मैं कृष्ण कथा के प्रोग्राम बड़े बड़े ऑडिटोरियम्स में लाइव लिया करता था इंडिया के चौबीस से ज़्यादा शहरों में।
प्रोग्राम के अंत पर काफ़ी सारे लोग मुझे अपने घर पे इनवाइट करते, तो कभी कभार मुझे भी बड़ा मज़ा आता फॉर अ चेंज किसी के घर जाना कि उस बहाने होटल का ना खाना पड़े और कुछ घर का खाना मिल जाए। तो मैं काफ़ी बार लोगों से कहता, जब लोग पूछते कि सर आप क्या खाना पसंद करेंगे, आपका कोई पर्टिकुलर डाइट है, और मैं ज़्यादातर केस में बहुत ही सिंपल सा डाइट रेकमेंड करता। फॉर एग्जांपल मैं लंच या डिनर के लिए जा रहा हूँ तो मेरा फेवरेट डाइट है खिचड़ी और दही। बट आपको पता है जब मैं लोगों को रेकमेंड करता कि भाई खिचड़ी बना लीजिएगा, थोड़ा दही बना लीजिएगा, सैलड बना लीजिएगा, तो लोग वो नहीं बनाते थे। लोगों का एक ही रिएक्शन कि आप पहली बार हमारे घर आ रहे हैं, हम खिचड़ी कैसे खिला सकते हैं। अब मैं उनका भाव तो समझ सकता हूँ, बट दोस्तों लोग ये नहीं समझ पा रहे कि जब मैं ट्रैवल कर रहा हूँ, जब मैं हफ्ता भर दस दस पंद्रह पंद्रह दिन अपने घर से बाहर रहता हूँ, तो मेरे लिए वो खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हो जाता है। एंड होता पता है क्या है, जब मैं घर जा रहा हूँ लोगों के, तो इतना बड़ा सा थाली मेरे लिए तैयार करके लेकर आते हैं कि जिस थाली को देखकर ही मुझे पता चल जाता है कि पॉसिबल ही नहीं कि मैं इसको ख़त्म कर सकता हूँ। और you know वो जब मैं खाना खा रहा हूँ तब काफ़ी बार बीच में सर आप ये लेंगे, सर आप वो लेंगे, और मुझे उनसे कहना पड़ता था कि भाई आप भी खाना शुरू कर लीजिए, मुझे कुछ भी ज़रूरत होगी मैं मांग लूँगा। जब मैं स्टेज से बिना शर्म इतना सब कुछ लोगों के सामने बोल सकता हूँ तो आप लोगों के सामने ज़रूर बोल पाऊँगा, ज़रूर आपसे मांग लूँगा। अब you know जब मैं कैसे भी करके कंट्रोल करके खाऊंगा, क्योंकि मुझे ध्यान रखना है, मुझे वापस स्टेज पर आना है, तो लोग फोर्स कर करके खिलाएंगे। अब नो डाउट कि ये लोगों का प्यार है, बट कभी कभार आपको पता है वो फोर्स और वो प्यार इतना बढ़ जाता है कि कभी कभार वो प्यार बस बाहर आने की तैयारी में है। फ्रेंड्स, मैं कहना ये चाहता हूँ कि कभी भी किसी को खाने पर इतना फोर्स ना किया जाए या खाने के ऊपर इतना वक्त ना दिया जाए कि लाइफ में जो दूसरे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है वो हम छोड़ जाए। मतलब कि लेटली जब भी मेरा किसी के घर जाना होता है तो मैं खाना पीना रखता ही नहीं हूँ। उसका कारण पता है क्या है, घर के फिफ्टी परसेंट मेंबर्स से मिलना ही नहीं होता है, क्योंकि you know वो आधे किचन में बिजी रहते हैं, रसोई घर में बिजी रहते हैं। इसलिए मैं अब तो हमेशा लोगों से कहता हूँ कि बस फ्रूट्स काट लीजिएगा, काफ़ी है, बट उस बहाने पूरा परिवार साथ बैठे, सभी से जान पहचान हो, बात करने का मौका मिले, एक दूसरे से कुछ शेयर कर सके, और वो जो नॉलेज शेयरिंग का मौका है वो दोस्तों खाने पीने में कहीं अटक जाता है। अब नो डाउट ये हॉस्पिटैलिटी प्यार है, मैं इसे स्वीकारता हूँ, बट माखन बहुत खा लिया, मुरली बहुत बजा ली। अब आप कहेंगे सर लेकिन हमारे पास तो मुरली है ही नहीं। बट फ्रेंड्स सच कहूँ, आपके पास एक ऐसी मुरली है जो मुरली से भी बेहतर म्यूज़िक बजाती है। हाँ, वो मोबाइल फ़ोन जो थोड़ी थोड़ी देर पे बजते रहता है। अब देखिए आज हमारा कितना ज़्यादा समय वो मोबाइल फ़ोन के ऊपर, इंटरनेट के ऊपर चले जाता है।
दोस्तों, आपको ये रियलाइज़ करना ज़रूरी है कि देखिए टेक्नोलॉजी हमारे लिए आवश्यक है, मगर वो टेक्नोलॉजी का कैसा आप इस्तेमाल कर रहे हैं, that's a very big question. अगर इंटरनेट का अनप्रोडक्टिव इस्तेमाल हो रहा है तो दोस्तों आप अपने चौबीस घंटे में से कितना समय उसमें बर्बाद कर रहे हैं, ज़रा सोच करके देखिए। अब ये जो दो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, माखन बहुत खा लिया, मुरली बहुत बजा ली, चलिए मैं यहाँ पर आपको उपवास का एक डेफिनेशन देता हूँ, ध्यान से सुनिए और समझिए। दोस्तों, हम सभी ने ये शब्द सुना है उपवास, लेकिन उसका रियल मीनिंग क्या है? दोस्तों, उप यानी कि करीब, नज़दीक, और वास यानी कि रहना, जैसे वन वास तो वन में रहना, तो उपवास का मतलब होता है करीब रहना, नज़दीक रहना। अब उपवास में किसके नज़दीक रहना है, किसके करीब रहना है? यस, भगवान के, ईश्वर के। अब बहुत बरसों पहले की बात है, जब इंसान को एहसास हुआ कि भगवान उसे इतना सब कुछ दे रहे हैं, तो इंसान ने सोचा कि क्यों नहीं मैं एक आध दिन अपने काम से छुट्टी ले लूं और ईश्वर ने मुझे जो दिया है मैं रिटर्न में उसके लिए थैंकफुल हो जाऊं, उनको याद करूं। लेकिन इंडिया में छुट्टी लेने का कॉन्सेप्ट कब था? संडे को था? नहीं, इंडिया के छुट्टियां हुआ करती थी जैसे कि एकादशी या फिर you know ग्यारह को हो सकता है, या you know इस तरह से जो हमारे छुट्टी के कॉन्सेप्ट्स थे बहुत डिफरेंट थे। लेकिन जब let's say कि ब्रिटिशर्स आए, वो हर संडे को चर्च जाते थे, तो छुट्टी संडे को बन गई क्योंकि वो अपने भगवान को संडे को याद करते थे। लेकिन हमारे वहाँ कभी कभार पूनम और अमावस्या भी छुट्टियाँ हुआ करती थी। अब फ्रेंड्स, मैं आपको समझा ये रहा हूँ कि वो छुट्टी के दिन लोग घर पे रहते थे और ईश्वर को, भगवान को याद करते थे, पूजा पाठ करते थे, मेडिटेशन करते थे। अब जब आदमी काम के बिना घर पे रहता है तब सबसे बड़ी पता है दिक्कत क्या होती है? उसको भूख ज़्यादा लगती है, क्योंकि कुछ करने को नहीं है ना। तो थोड़ी थोड़ी देर पर वो अपने पत्नी से कहते थे कि भाई अभी चाय रख दो या ये बना दो या वो बना दो। तो घर के जो फीमेल्स थे उन्होंने कहा कि आप छुट्टी लेकर उपवास कर रहे हो, भगवान के करीब हो, आज ईश्वर को याद कर रहे हो, तो हमने क्या बिगाड़ा, आज हमारी भी छुट्टी है। अगर आप खेत में नहीं जा रहे, दुकान पे नहीं जा रहे, तो हमारा रसोई घर भी आज बंद रहेगा, हम भी छुट्टी लेंगे। लेकिन बिना खाए तो अब इंसान रह नहीं सकता, तो क्या करे? तो सोचा कि चलो दूध पी लो, क्योंकि उन दिनों में गाय या भैंस घर पे होना बहुत कॉमन था, या फिर फल खा लो क्योंकि फल भी इजीली मिल जाते थे, उसमें कुछ पकाने को नहीं था। तो फल आहार का कॉन्सेप्ट आया, फल आहार जो उपवास के दिन आया। लेकिन उस फल आहार को हमने चेंज कर दिया है आज फराल में, यानी कि आप देखिए कि you know उपवास के दिन इंसान सबसे ज़्यादा तली हुई चीज़ें खा रहा है, या फिर कभी कोई दुकान के ऊपर पढ़ने को मिलता है कि हम पचास वानगियाँ बनाते हैं, पचास स्वीट्स बनाते हैं उपवास के लिए।
अब हो चुका इसमें हमारा उपवास। देखिए दोस्तों, कॉन्सेप्ट ये था कि इंसान वो खाने पीने से दूर रहे, एंटरटेनमेंट से दूर रहे तो भगवान के करीब जा सके और पेट जब हल्का हो, फल आहार लिया है तो उस बहाने अच्छा मेडिटेशन हो सके। लेकिन आज का कॉन्सेप्ट टोटली बदल गया है। आज हम ज़्यादा बिजी हो गए और उपवास का दिन ईश्वर को तो याद ही नहीं कर रहे, तो वो जो एंटरटेनमेंट उन दिनों में जो सिर्फ खाने पीने का था, मैं आपको बता दूं, अगर आज आपको उपवास करना है तो पता है किस चीज़ का उपवास करना पड़ेगा? यस, आज आपको उपवास करना पड़ेगा न्यूज़पेपर के बिना दिन बिताइए, आप सोशल मीडिया के बिना दिन बिताइए, इंटरनेट के बिना बिताइए। यस फ्रेंड्स, अगर आप ये चीज़ों को अवॉइड कर सके, for example mobile, T V, newspaper, तो मैं कहूँगा कि आज आपने उपवास किया है, एंटरटेनमेंट को हटाया और आपके पास जो एक्स्ट्रा वक्त बचा है उसमें आपने ईश्वर को याद भी किया है, कुछ मेडिटेशन भी किया है। Yes, that is what उपवास is all about, नज़दीक रहना, करीब रहना। कितने लोग हैं आज से जो थोड़ा बहुत भी ये नया वाला उपवास जो है वो अपनाने वाले हैं? कितने लोग अग्री करते हैं? कमेंट में लिखिए अग्री। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये डेफिनेशंस हमने बदल के रख दी है और आज के ज़माने में ये उपवास की ज़्यादा आवश्यकता है। तो अब देखिए, माखन बहुत खा लिया, मुरली बहुत बजा ली, लीलाएं बहुत कर ली। अब देखिए, वैसे मैं जानता हूँ कि आप लीलाएं तो नहीं करते हैं, मगर काफ़ी बार देखा जाता है कि लोग बहुत ज़्यादा बिजी है ये देखने में कि किसी और की ज़िंदगी में क्या हो रहा है। हाँ भाई, अपना नज़र ये है कि पड़ोस की लाइफ में क्या हो रहा है या मेरा दोस्त क्या कर रहा है, सोशल मीडिया पे हम सर्च करते रहते हैं। अब देखिए दुनिया में क्या हो रहा है उस पर जितना आपका फोकस रहेगा, या कुछ लोगों को जो वो गॉसिप करना अच्छा लगता है या जो चापलूसी करना अच्छा लगता है, वो कहीं ना कहीं हमारी प्रोग्रेस रोक रहा है। फ्रेंड्स, आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ हमारे खुद की लाइफ पर होना चाहिए, ना कि किसी और पर, क्योंकि जितना ज़्यादा फोकस आपका दूसरों पर है या दुनिया पर है, उतना आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे। आज लोग मुझे सबसे बड़ा सवाल पता है क्या पूछते हैं, सर मेरी ज़िंदगी का पर्पस क्या है, मैं क्या करूं, मुझे किस दिशा में आगे बढ़ना है, मुझे पता नहीं है। अब यहाँ पर जब आपने सुना माखन बहुत खा लिया, मुरली बहुत बजा ली, लीलाएं बहुत कर ली, अब वो कार्य करो जिसके लिए इस पृथ्वी पर आए हो। तो हमें पता ही नहीं हम इस पृथ्वी पर क्यों आए हैं और हमारा पर्पस क्या है। अब चलो मुझे बताओ, पहली बार आपने जब फेसबुक यूज़ किया या यूट्यूब, तो सब कुछ आपको पहली बार में आ गया था? नहीं। तो क्या उसका कोई ट्रेनिंग क्लास अटेंड किया? नहीं। या फिर पहली बार वो टाटा स्काई या एयरटेल का वो डिश टीवी का रिमोट यूज़ किया तो एकदम ईजी था? नहीं, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, बट आपने उसको वक्त दिया, ट्रायल और एरर से वक्त देते हुए आपने वो सीख लिया। अब मैं आपसे वही कहना चाहता हूँ कि आप अगर वक्त निकालेंगे अपने आप के लिए तो ही तो जान पाएंगे कि आपका पर्पस और आपका गोल क्या है। तो जब भी एक्स्ट्रा टाइम मिलता है, सारी चीज़ों को छोड़िए, आंखें बंद कीजिए, अपने अंदर उतर जाइए। आदमी जितना अपने अंदर उतर करके वक्त बिताता है उतना ही वो अपने आप को जान पाएगा, समझ पाएगा और ये एहसास आपकी प्रोग्रेस करवाएगा, आपको हेल्प करेगा समझने के लिए कि आप इस धरती पर क्यों आए हैं, आपका गोल क्या है, आपका पर्पस क्या है। फ्रेंड्स, मैं ज़रूर बताना चाहूँगा कि अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया कर दीजिए, you know watch party on कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्योंकि कितने लोग हैं जो आज भटक रहे हैं, उनको लाइफ का गोल पर्पस ही नहीं पता। आप है ना हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, फॉलो कर लेना, क्योंकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, हम मैं भगवत गीता के ऊपर भी आगे बहुत सारी बातें करने वाला हूँ। अब आपको पता है भगवत गीता जब आप समझेंगे तब आप अपनी ज़िंदगी का सच्चा पर्पस भी खोज पाएंगे बड़ी आसानी से। यस, और इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कनेक्टेड रहिए हमारी चैनल के साथ। दोस्तों, यहाँ पर जब आप जानते हैं कि आपकी ज़िंदगी का सच्चा पर्पस क्या है, फिर आपको आसपास के माहौल से फ़र्क नहीं पड़ता है। जैसे कि भगवान श्री कृष्ण के बिहेवियर को बहुत सारे लोगों ने क्रिटिसाइज़ किया था, बहुत सारे लोग बुरा भला भी कहते हैं भगवान श्री कृष्ण के व्यवहार को, उसका भी एक कारण है। और पता है वो कारण क्या है? क्योंकि देखिए, भगवान को अपना गोल, अपना पर्पस पता था, लेकिन बहुत कम लोग हैं जिनको अपना गोल और पर्पस पता होता है। फॉर एग्जाम्पल, जब you know Narakasura का वध किया गया तब दोस्तों सोलह हजार रानियों को आज़ाद किया गया था, लेकिन अब वो सोलह हजार रानियां अपने घर वापस जाती तो कोई शायद उनको ना स्वीकारता। आज की इक्कीसवीं सदी में मॉडर्न ज़माने में भी अगर कोई स्त्री, कोई लेडी दो तीन दिन गायब हो जाए और हमको ना पता हो कि वो कहाँ पर है, तो शायद उसके पति चार सवाल करेंगे और स्वीकारेंगे या नहीं पता नहीं। तो सोचिए कि उस ज़माने में क्या होगा। इसीलिए भगवान ने वो सोलह हज़ार रानियों से शादी की कि जिससे उनको जीने का एक पर्पस मिले। और उसी के साथ साथ दोस्तों you know Krishna के मान से, सम्मान से या डर से भी समाज उनको स्वीकारे। उन्होंने सोलह हज़ार ज़िंदगियों को बचाया, क्योंकि यहाँ पर वो इस धरती पर एक हायर पर्पस की वजह से आए थे। उन्होंने ये नहीं सोचा कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे। मैं आपसे भी वही कहना चाहता हूँ कि कभी-कभार अगर आप अपना पर्पस जान रहे हैं, किसी की सच्ची मदद करना चाहते हैं, आप सही रास्ते पर हैं, तो रोकने टोकने वाले लोग भी आपको मिलेंगे। कभी-कभार तो घर से ही मना किया जाता है, बट मैं ज़रूर कहूँगा कि अपने दिल की सुने और धर्म के राह पर चले, लोगों की मदद करें। फ्रेंड्स, ये बहुत ज़रूरी है समझना, क्योंकि आपको मैं बता दूं बाहर से नेगेटिविटी आती रहेगी, लेकिन हमें अपने आप को पॉजिटिव बनाए रखना है और आगे बढ़ते जाना है, जो भगवान श्री कृष्ण ने किया था। बोल श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय। फ्रेंड्स, ज़रूर बताइए कि आपको आज के प्रोग्राम में सबसे अच्छा क्या लगा। कमेंट में लिखिए कि आज आपका लर्निंग क्या था, तो मुझे भी पता चले कि आप क्या क्या सीख रहे हैं। I am so grateful and thankful to all our sponsors and supporters. देखिए, case Pakodi, Shri ji Honey, Rotary Club of Jalgaon West, Shri Gurjar Sutar Vishwakarma Bagh Mumbai, Lions Club Jalgaon Central, Mahesh Navyuvak Mandal Ichalkaranji, Gurjar Sutar Gyati Rajkot, Ranka Jewellers Pune, Radhe Radhe Chandrapur, V T P Group, Gargi Creation Kolkata, Bhagirath Builders and Promoters and Janta Shoppe Jalgaon. ये सारे हमारे अमेजिंग सपोर्टर्स हैं जिनकी मदद की वजह से आज ये प्रोग्राम मैं आप तक पहुंचा रहा हूं। क्योंकि देखिए, भले ये प्रोग्राम आपको हम फेसबुक लाइव पर दे रहे, बट कहीं ना कहीं हमारे खर्च लग जाते हैं ये सारी चीज़ों को आप तक पहुंचाने के लिए, कोई टीम की सैलरीज लग जाती है, और हमें जब इतने अच्छे सपोर्टर्स मिले हैं कि जिनकी बदौलत ये प्रोग्राम हम आप तक रेगुलरली पहुंचा पा रहे हैं।